दश्मेश पिताता तब अस्थान कुर्दवारा श्री हेमकुंट साहिब समुदरी तल तो 15200 फुट दी उचाईद उपर मौझूद है श्री हेमकुंट साहिब पर की तो हानू श्री हेमकुंट साहिब जी दी जात्रा दी इह जानकरी है जेकर नहीं है तो आओ तो हानू दस्देयां श्री हेमकुंट साहिब जी दी यत्रा दे बारे विच इहें एहम कलना गुरु गुबिन सिंग जी दे नाल सबंदेत तीर्त अस्थान श्री हेमकुंट साहिब 15200 फुट दी उचाईद दे मौजूद है महानकोश दे करता पाई कान सिंग नबा दे अनसार हेमकुंट जाफिर हेमकुंट अते हेमकुंट दा शाब्दिक अर्थ है हिमालिया दे तारा विच इंदर देवमनसर दे कोल हेमकुंट परबत जिस्दा जिकर महापार्थ दे आद परबत एक सो उन्नी में अधियाई दे विच भी आयाई इंदर देवमनसर प्राप्य हेमकुंट मती थी आच पटने दे जिले राजगिरी दे पंज पहाडां दे विचों रतन गिरी दा नाम भी हेमकुंट है दसम गरंथ दे विच भी हेमकुंट दे बारे विच जिकर किता गयाई इस गुलावा दस दिये कि शिरी हेमकुंट साहिब दे अस्थान दे दसम पात्षा गुरु गोविंद सिंग जी ने अपने पूरुबले जनम विच दुष्ट दमन दे रूप विच अकाल पुर्खदा सिम्रण केता शिरी हेमकुंट साहिब दा अस्थान उत्तर परदेश विच हरिद्वार, रिशिकेश, शिरी नगरगरवाल, करण परियाग, पिपल कोटी, जोशी मट, गोविंद काट, गोविंद ताम तों उपर समुदर दी सतायतों 15,210 फुट दी उचाईर उपर मौजूद है इस पवित्र अस्थान ती यात्रा दे लई आउन वाले परमुख पडामा दी विच्चों रिशिकेश नंबर एक ते है इत्थे गुरद्वारा सहिब दी आलेशान इमारत है संगतान दे रहन वास्ते वड़ी गिंती दे विच्च कमरे बने होईने जेकर यात्रू संगतानों कमरे नावी मेरन ता उहो वख वख तरांदियां सहूलतां वाले सस्ते मैंगे होटल वी काफी गिंती दे विच्च मौजूद ने उना दे विच्च रात तां कट सक्दे ने इस तो लावा केहा एवी जनदाए कि एही रिषियां दा करसी हर दिवार तो अठाई किलोमेटर दे दूरी दे उपर तित इस पुरातन शहर नूर रिषियां दा कर भी केहा जनदाए रेलवी दा एही आखरी स्टेशन इत्थों पहाडी सफर शुरु होंदाए या तरी चल रहे पानी दे चरने अते इसनों मोव लैन वाली हर्यावल देखे मन खेड उठताए। चल रहे पानी देखे मन खेड उठताए। चल रहे पानी देखे मन खेड उठताए। उचे नहीं में रस्ते दे पैदल चल देखे संगतां कोदरती दरखतां फलां फुलानों वेफदेखे गुबिंद ताम पहुंच देखे ने। इही किरायते मुदे ने यात्रियों नो इस सफर दोरान बिसकुट, काजू, मनका, शुहारे, बदाम, अखरोट, फुरूट, नेम्बू, चूरन, टाफियां दी वर्तो करनी चाहे दिया। रस्ते विच भी चाह, बिसकुट, कोल्ड, ट्रिंग, पकॉड़ियां दियां काफी दुखाना ने पर ओना तो समान बहुत महिंगा मिलता है। इना दे रेट आम कीमत देनालों कितने किले जादा हुंते ने। इस करके लोकान देवनों अक्सर अपना समान खुद ले जाय प्रबंद, पहड़ा दी गो दे विच एकांद विच इस गुर्द्वारा साहिब दे विच पहुंच देयां, इंज परतीत होंदा है कि जिमें असी ब्रहमन दे विच पहुंच गया हुई है। इथे शांद बाता वारन हैं, कोई परदूशन नहीं हैं अते नाही कोई शोर इते सिर्फ तन अते मन दी शांती में दिया हैं, इते हर शर दालूनों अराम करन दे लई चार जाफिर पंज कंबल दे जन देने, गोविंद ताम विखे संगतां दे ठैरन दे लई कामरे अते बड़ा हाल भी बने होया हैं, रात विच राम करन उपरंत अगले दिन संगत श दी चड़ाई दे उपर गुर्दवारा शिरी हेमकुंट साहिब मौझूद है, इस अस्थान ते पत्थर दियां 1160 पौडियां राही भी चड़ के पहुंचिया जा सकता है, गोविंद ताम तो हेमकुंट साहिब तक जान वाले रस्ते दे उपर सरकार दे बल्लों एक पुल बनाया गया है, गुर्दवारा गोविंद ताम तो शिरी हेमकुंट साहिब तक जान वाले रस्ते नू पका गिता गया है, इस अस्थान दे उपर पहुंचन दे लई 3-4 कांटे तक दा समा लगदा है, जिमें ही शिरी हेमकुंट साहिब संगता नू दिखाई देना शुरू पहुंदा है, ताम मन दी खुशी जैकारियां दी गूँज दे विच बदल जन्दी है, इस तीर्थ अस्थान दे एक पासे विशाल सरूवर है, जिस दे शुद अते ठंडे जल दे विच इशनान कर देया ही, उन्नी किलोमेटर दी पैदल चड़ाई दे कार्न ठके हो या त पहुंदा शरीर तरो ताजा हो जन्दा है, सुरूवर दे किनारे उन्नी सो चबी इस विदे वेच बढ़यां गुरुदवारा साहिब है, जो पकती अते प्रभु मिलाब दा परतीक है, शरी हेमकुंट साहिब गुरुदवारा मनेजमेंट ट्रस्ट दे वल्लों तिती जान परतीक है, शरी हेमकुंट साहिब दे के वार 2 मैं नो खोले जा चुके ने, इस तो लावद हस्ती है कि गुरुदवारा शरी हेमकुंट साहिब विखे संगत नो रात ठहरन दी आगया नहीं मिल दी, क्योंकि शरी हेमकुंट साहिब विखे आकसीजन बहुत का तुन दिया, अते संगत दा जादा एक गठवी नहीं होन देता जांदा, परबंदक स्पीकर दे राही ही एह अनाॉसमेंट वार वार कर दे रेंदेने कि संगत इशनान करके गुरुदवारा शरी हेमकुंट साहिब दुनिया विखे सब तो उच्छे स्थान दे उपर मौजूद है, गु अते कदे बर्फ दिनाल टकियां हुया पहाड़ियां, चौथे पासे बारा महीने बर्फ दिनाल टकियां हुया, परबत इस सुरोवर दे सुंदरतानों चार चन लगां देने, सरदी दे मौसम दे विच बर्फ इन्नी जादा पैंदी है कि गुरुदवारा साहिब निशान स अते सुरोवर वी बर्फ दिनाल टकियां देने, हेमकुंट साहिब अक्तूबर महीने तो लेके मार्च महीने तक बर्फ दिनाल टकिया रहन दाए, अप्रैल महीने दे विच फाज आईटी बीपी बंगाल इंजिनियर अते बार्डर रोड वाले फाजी अते करमचारी ए रस ता जा फिर कोई इस तरह दी तो हड़ी अब प्लाइनिंग रही होवे आते तो आड़ा कोई इस तरह दा सफर जो कि तुसी सांजा करना चाहों ता तुसी कमेंट सेक्शन दे विच आगे सांजा कर सकते हों वेरो रिपोर्ट वर्ल पंजाबी डिस्टल